दोस्तों, मैं आपको एक बात पूछना चाहूँगी, आप में से ऐसे कितने हैं कि जब ऋतु बदलता है तो उन्हें बहुत खुशी होती है? क्योंकि मुझे तो होती है। जब भी कोई ऋतु चेंज होता है तो एक अलग महसूसता आती है, बहुत सुंदर लगता है। हर ऋतु का जो एक आगमन है वो अपने आप में हमें एक अलग एनर्जी देता है। तो हमारा देश जो है वो इतना ब्यूटीफुल संस्कृति की धरोहर है कि जहाँ पर हर एक चीज़ का एक सिग्निफिकेंस दिया है। ये ऋतुओं के बदलने में ही Vasant Panchami का त्यौहार आता है और आज की ये Vasant Panchami में मैं आप सबको बहुत बहुत मुबारक देती हूँ और हम आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं इसी के साथ। डॉक्टर सचिन, आपका भी स्वागत, नमस्ते, ओम शांति।
ओम शांति।
ऋतु चेंज होता है, वसंत ऋतु में हम जब पदार्पण करते हैं उसके पहले Vasant Panchami आता है। Vasant Panchami में नेचुरल है, पत्तों का बहरना, फिर से फूल लगना पेड़ों को और पत्ते नए आना, ये एक फिर से हम कहेंगे कि जीवन फूलने की एक निशानी है। लेकिन उस समय सरस्वती जी की पूजा होती है, उसका क्या सिग्निफिकेंस है?
पहले तो हमारी तरफ से, हमारी पूरी सीक्रेट टीम की तरफ से हमारे सभी दर्शकों को इस बहुत ही सुंदर त्योहार Vasant Panchami की बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं और सरस्वती का वरदानी हाथ सदा आपके सर पर रहे। आपने ऋतुओं की बात कही और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि भारत एक ऐसा देश है जिसकी बहुत सारी विशेषता है। एक, एक ही का देश है इस समय जिसके तीनों तरफ समुंदर है, तीन अलग-अलग समुंदर हैं, अरेबियन सी, फिर Indian Ocean and Bay of Bengal.
जी, Indian Ocean,
और भारत एक ऐसा देश है जहाँ पर छह ऋतु होते हैं, बाकी कंट्रीज में छह ऋतु नहीं है, है ना?
जी, दो ही होते हैं।
हाँ, आप भी विदेश में रह चुके हैं तो आपने लंदन वगैरह में क्या देखा है, कौन सा रहता है?
जी, सिर्फ विंटर और समर।
विंटर और समर, है ना, आपने देखा है।
जी, ऐसे तो ठीक है स्प्रिंग ऑटम वो लोग कहते हैं, लेकिन जो मेन है वो सिक्स मंथ विंटर और सिक्स मंथ समर चलता है और अलग से कोई मॉनसून नहीं है जैसे इंडिया में होता है, वैसे पूरे साल छोटी-छोटी बिल्कुल धीमे-धीमे बारिश चलती रहती है। तो मैंने देखा वो डिफरेंस तो है।
और ये बहुत सुंदर है, बारह मास में छह ऋतु हमारे पास होते हैं। तो पहले मैं उन ऋतुओं के बारे में, क्योंकि ट्रांजिशन में भी आ, बहुत कुछ है।
जी।
आपने जो कहा ना मूवमेंट, परिवर्तन आपको एंजॉय करता है। एक्चुअली परिवर्तन स्ट्रेस होता है कई लोगों के लिए, बहुत कम होते हैं जो परिवर्तन के साथ एडजस्ट हो पाते हैं।
हम्म, हम्म,
जैसे मैंने देखा कि अभी दिसंबर गया, जनवरी आया, तो दिसंबर और जनवरी के पास शिशिर ऋतु होता है। शिशिर के बाद ये वसंत आता है, है ना, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत और फिर से शिशिर ऋतु, ऐसे छह ऋतु बताए।
जी।
और हर एक ऋतु की अपनी विशेषता है, बारिश की अपनी विशेषता है, ग्रीष्म की अपनी विशेषता है, लेकिन वसंत जो ऋतु आपने अभी कहा, ये बाहर का मौसम है, है ना?
जी।
बाहर जहाँ पर सब फूल खिले हुए, आप विजुअलाइज करो। हमको परमात्मा शिव बाबा ने कहा कि इस समय भले ऋतु होते हैं और इस समय के तत्व तमो प्रधान होने के वजह से कभी ज्यादा बारिश गिरती है, कभी ज्यादा गर्मी गिरती है, कभी ठंडी बहुत होती है।
हम्म।
लेकिन सतयुग में सबसे अच्छी खुशखबरी जो मुझे लगी, सतयुग में हमेशा वसंत ऋतु रहता है, हमेशा खिले हुए, हमेशा बाहर रहेगी।
वाह, मतलब हमेशा खिला हुआ, हमेशा बाहर रहेगी,
अब ये कैसे होगा वो एनवायरमेंटलिस्ट के ऊपर है कि क्या परिवर्तन होगा जो हमेशा वसंत ऋतु रहेगा। जैसे आज भी अगर आप नॉर्थ पोल की तरफ या पोल की तरफ जाओ तो छह महीना बिल्कुल सूरज रहता है, छह महीना नहीं रहता है।
जी।
वैसे हमेशा बारह महीना पूरा साइकिल ऑफ the earth आप इमेजिन करो वसंत ऋतु है और हमेशा फूल खिले हुए हैं, तो कितने वातावरण में सुंदरता होगी।
हम्म।
तो वसंत ऋतु ये सतयुग का संदेशा लेकर आता है, है ना?
हम्म।
सतयुग का संदेश है वसंत ऋतु। और जैसे आपने कहा कि इस समय चारों तरफ फूल खिले हुए रहते हैं और हम तो कोंकण में हैं तो कोंकण में हमारे इधर सीजन रहता है, गोवा की तरफ या कोंकण की तरफ आम, कैशू मना काजू है ना, और सब जैकफ्रूट, कटहल, ऐसे सब फल भी लगना चालू हो जाते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो और ये बहुत सुखदाई माना गया है और शायद यही कारण है कि इस वसंत के आगमन को माना ये पांचवा दिन होता है, इसलिए इसको पंचमी कहते हैं, इसको सेलिब्रेट करते हैं।
जी।
विशेष इस दिन में जैसे आपने कहा कि सरस्वती की वंदना होती है, पूजन होता है। काफी अर्थों में मैं इसके बारे में सोच रहा था कि सरस्वती की क्यों पूजा करते हैं, है ना? तो फिर चिंतन करके पता चला कि सरस्वती किसकी देवी है? ज्ञान की देवी है, है ना?
जी।
और सरस्वती ने ज्ञान किससे लिया? ब्रह्मा से लिया। और ब्रह्मा को ज्ञान परमात्मा ने दिया, है ना? तो परमात्मा ने ब्रह्मा के द्वारा सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान दिया और सरस्वती ने उस ज्ञान को सिंपल करके सभी को सुनाया। तो सरस्वती एक ऐसी देवी है जो ज्ञान की देवी है, आर्ट की है, कल्चर की है, म्यूजिक की है, ये सब वरदान उसको दिए हुए हैं।
जी।
और सरस्वती को अगर आप देखो तो उसको हमेशा श्वेत वस्त्र में दिखाते हैं।
जी।
तो श्वेत वस्त्र किसका प्रतीक है? तो श्वेत यानी पवित्रता। हम बचपन से स्कूल में पढ़ते आए और हमको प्रार्थना सरस्वती की होती थी संस्कृत, या कुंदे तुषार हाल।
जी।
तो उसमें सरस्वती का जो चित्र उस समय हमको शायद उसका इतना इम्पोर्टेंस नहीं पता, लेकिन आज मुझे उसका इम्पोर्टेंस पता चला है कि जहाँ पवित्रता है, सरस्वती को पवित्र देवी बताया, जहाँ पवित्रता है वहाँ सभी दिव्य गुण आ जाते हैं।
जी। हम्म।
हमको परमात्मा शिव बाबा ने बताया कि पवित्रता सुख शांति की जननी है।
जी।
और परमात्मा का बेसिक स्लोगन है कि योगी बनो पवित्र बनो। तो मुझे इसमें बहुत ही कनेक्शन दिखाई देता है।
तो कहीं ये तो नहीं है कि पवित्रता का प्रतीक है इसीलिए ज्ञान बुद्धि में टिकता है, बुद्धि स्वच्छ है इसीलिए ज्ञान बुद्धि में टिकता है, या तो फिर ज्ञान है इसीलिए बुद्धि पवित्र हो रही है।
यस, दोनों एक दूसरे को है। जैसे ये योगी बनो पवित्र बनो, आप पवित्र बनेंगे तो योगी बनेंगे और योगी बनेंगे तो पवित्र बनेंगे, ठीक है।
जी। दोनों आपस में है।
दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, हम उसको अलग नहीं कर सकते, लेकिन शुरुआत तो कहीं से करनी होती है।
जी।
पवित्रता की धारणा से हमारे बुद्धि में ज्ञान ठहरता है। अभी ये जो वीणा है, अभी बताया तो म्यूजिक का है कि वो म्यूजिक का, लेकिन ये कौन सी वीणा है? हमको ऐसे लगता है आध्यात्मिकता में ज्ञान वीणा है ये।
हम्म।
तो हमारे यहाँ पर भी परमात्मा ने देखा कि जो जगदम्बा सरस्वती हम जिनको कहते थे, जिनको प्यार से ब्रह्मा कुमारी में मम्मा कहा जाता था, मैं चाहूंगा कि आप उनकी वो किताब पढ़ो जिसका नाम है जगदम्बा सरस्वती।
जी।
तो हमने देखा कि परमात्मा के महावाक्य जो परमात्मा ने सुना है, जो बहुत गुह्य होते थे, सृष्टि के आदि मध्य अंत आत्मा परमात्मा सृष्टि चक्र का वो ज्ञान बहुत सिंपल करके आ, मातेश्वरी जी ने, आ, जिनको हम जगदम्बा सरस्वती कहते हैं, इन्होंने सिंप्लीफाई करके लोगों के सामने रखा। तो साक्षात ज्ञान वीणा थी, माना ज्ञान की वीणा बजाती थी। और इस दिन में खास Vasant Panchami में खास करके पंजाब और नॉर्थर्न पार्ट ऑफ इंडिया, उत्तर भारत में कई बच्चों को आ, सिखाया जाता है बोलना, है ना, और लिखना आज के दिन में, क्योंकि आज का दिन विशेष दिन है सरस्वती का, और सरस्वती का वरदान जिसके सिर के ऊपर हो तो उसको कभी ज्ञान की कमी नहीं होगी, है ना।
अच्छा। जी।
उसकी वाचा अच्छी तरह से खुलती है, वो पढ़ाई में बहुत अच्छा जाता है, तो बहुत अच्छी ये प्रथा है। लेकिन केवल एक दिन की बात है, मैं ऐसे नहीं मानता हूँ कि हमेशा हमारे ऊपर विशेष वरदान होना चाहिए। और सरस्वती के साथ दो बातें और दिखाई है कि सरस्वती का जो वाहन है उसमें दो चीजें बताई जाती है। एक तरफ आप मोर को देखेंगे और दूसरी तरफ हंस को दिखाते हैं, है ना।
जी।
तो दोनों में कॉन्ट्रास्ट है। अगर आप देखो, हंस जो होता है, हंस बुद्धि करके आपने सुना है, या जो योगी होते हैं उनको परमहंस कहा हुआ है।
हम्म। यानी वो सही चीजों को ही परखते हैं।
यस, तो हंस बुद्धि माना आपकी बुद्धि इतनी स्वच्छ है, पवित्र है कि इसको हम कहते हैं क्षीर नीर विवेक बुद्धि, माना सत असत विवेक बुद्धि। क्षीर नीर माना दूध का दूध पानी का पानी, या कंकड़ और मोती। तो हंस को हमेशा मोती चुगने वाला बताया, इसका मतलब वो अच्छा ही ग्रहण करने वाली बुद्धि है। और मुझे लगता है इस बुद्धि की वर्तमान समय पे बहुत जरूरी है। जब चारों तरफ हमारे कंफ्यूजिंग वातावरण है, निगेटिविटी है, तो उसमें से अच्छा ही परखने की बुद्धि चाहिए।
जी।
तो सरस्वती का वरदान होता है तो ये होता है। तो ये उन आत्माओं का यादगार है।
हंस, हंस का आसन और दूसरी तरफ मोर दिखाया है। तो मोर की बहुत सारी विशेषता है, मोर को पवित्रता के साथ भी जोड़ा जाता है जो सफेद कलर है। लेकिन मोर की और एक विशेषता है कि मोर थोड़ा सा ना इम्बैलेंस होता है, कभी जब खुश होता है तो नाचता है और जब दुखी होता है तो उसके आंसू भी बहुत निकलते हैं।
हम्म, हम्म, जी।
तो मुझे ये हंस और मोर में बैलेंस दिखाई दिया कि एक हेड है तो एक हार्ट है, तो हमको दोनों की जरूरत है। लेकिन इतना जरूर चाहेंगे कि हंस बुद्धि को हम टॉप में रखते हैं कि हंस का कंट्रोल होना चाहिए, है ना।
जी।
इमोशनल डिस्टरबेंस हमारा नहीं होना चाहिए। सरस्वती बेसिकली एक बैलेंस सिखाती है और मुझे वसंत और सरस्वती का कनेक्शन ये दिखाई दिया कि जहां पे सरस्वती होती है वहां लक्ष्मी अपने आप आ जाती है।
जी।
और हमको परमात्मा के महावाक्य जो मुझे इस समय याद आ रहे हैं वो ये है कि जहां पर ज्ञान धन है वहां बाकी सब धन अपने आप आ जाते हैं।
बराबर, वो तो दुनिया में भी यही मान्यता है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आपको किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, पर वो पढ़ाई लिखाई की बाहर की बात है। पर यहाँ पे सत्य ज्ञान, सत्य रोशनी, अंतर्ज्ञान की बात चल रही है। लेकिन अ, मुझे ये पूछना है कि ये जो प्रतीकात्मक आप बता रहे हैं कि सरस्वती जी की जो पूजा है वो वसंत ऋतु के समय होती है, तो कहीं ये तो सिग्निफिकेंस नहीं है कि ज्ञान से आपके जीवन में बाहर आती हैं और बाहर बाहर है <laughs> ना, ऋतुओं में बाहर आई हुई है और आप ज्ञान की वजह से भी आपके जीवन में बाहर आएगी।
<laughs>
इसके पीछे भी कुछ सिग्निफिकेंस होगा। वर्ष का ये टाइम सरस्वती जी पूजा का क्यों चुना गया? क्योंकि पूरे साल में हर समय का अपना समय है ना। आपने बताया, हमने कई फेस्टिवल्स को पीछे भी देखा, स्पेशली आप मकर संक्रांति को लेंगे तो 14 जनवरी जैसे ये सब चीजें हैं। तो वसंत ऋतु के समय ही सरस्वती जी की पूजा क्यों होती है?
अब मुझे लगता है कि आ, जिन्होंने भी ये त्योहार चालू किए हैं बहुत सोच समझ के चालू किए होने चाहिए। तो मैंने देखा कि लक्ष्मी का आह्वान हम दिवाली के वक्त करते हैं, तो लक्ष्मी पूजन का दिन होता है स्पेशल।
हम्म। जी।
नवरात्रि के वक्त हम दुर्गा की पूजा करते हैं, तो इनका स्पेशल डे दिया हुआ है।
दुर्गा, हम्म,
तो दिवाली गया, नवरात्रि गया, अभी रहा फिर Vasant Panchami, है ना।
हम्म,
तो सरस्वती को Vasant Panchami के साथ इसीलिए जुड़ा है कि जहाँ पे ज्ञान है, ज्ञान की शक्ति है, वहाँ अपने आप भरपूरता आ जाती है। तो उसमें भी सीक्वेंस को हम जोड़ सकते हैं ना। जब ज्ञान के आधार पर शक्ति है और शक्ति और ज्ञान के आधार पर धन है, है ना।
धन है, बहुत सुंदर।
तो इसी सीक्वेंस में हम ज्ञान,
यानी यानी सबसे पहले ज्ञान की पूजा होती है, सरस्वती जी के रूप में ज्ञान को पूजा जाता है या ज्ञान की शक्ति को इन्वोक किया जाता है।
यस
फिर शक्ति, आपके पास पावर भी चाहिए उसको धारण करने के लिए।
यस,
और फिर ये दोनों हैं तो धन आएगा, तो लास्ट में दिवाली है।
मुझे और एक बात यहाँ पर परमात्मा शिव बाबा की याद आ रही है, कौन सा पहले गुण से हम शुरुआत करें, क्योंकि परमात्मा ने कोई चमत्कार नहीं कराया, वो भी संसार के इटरनल नियमों को लेके चलता है।
जी।
तो उन्होंने कैसे परिवर्तन किया? तो ज्ञान के आधार पर।
ज्ञान।
तो परमात्मा ने एक महावाक्य में कहा था कि मैं ज्ञान का सागर पहले हूँ, बाकी सबका सागर बाद में हूँ।
जी।
तो ज्ञान के आधार पर पवित्रता है, जहाँ पवित्रता है वहाँ सुख शांति है, जहाँ सुख शांति है वहाँ प्रेम और आनंद है, और जहाँ पर ये सब छह चीजें वहाँ शक्ति ऑटोमेटिकली आ जाती है।
सुख शांत प्यार है, आनंद है। शक्ति ऑटोमेटिक आती।
तो ये सातों गुणों का कनेक्शन है, पर शुरुआत ज्ञान से है, इसलिए सरस्वती का इम्पोर्टेंस बहुत है।
जी। जी।
लेकिन सरस्वती को अच्छी तरह से हमको समझना पड़ेगा।
हम्म।
सरस्वती ज्ञान के साथ पवित्रता बहुत है। देखो अभी ज्ञान के साथ अगर पवित्रता नहीं ना, उसी ज्ञान का अहंकार आपको आ सकता है।
पवित्रता का अर्थ हर कोई अपने अपने हिसाब से निकालता है। यानी पवित्र जैसे कि पहले गृहस्थ धर्म में प्रवेश करने के पहले ही आपकी स्कूली शिक्षा या आपका जितना भी शिक्षा का काल होता था वो पूर्ण करने का आपको टाइम दिया जाता था, क्योंकि गृहस्थ धर्म के बाद आपकी कुछ और जिम्मेदारियां हो जाती, तो वो ब्रह्मचर्य में पढ़ा जाता था उतना।
यस।
तो क्या उसे पवित्रता कहेंगे? क्योंकि आज ये समय आ चुका है कि बच्चे सरस्वती की साधना करते करते ही उनका ध्यान दस जगह जा रहा है, तो कहीं डिग्रियां तो आ रही हैं लेकिन स्किल ही नहीं आ रही है, तो क्या वो भी एक इफेक्ट करता है?
यस। यस, हो सकता है, इसके ऊपर स्टडी होना ज़रूरी है। लेकिन जो आपने बताया कि चार आश्रम बताए थे ना, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम।
हम्म। हम्म। जी।
हमारे इधर ये मान्यता था कि ब्रह्मचारी स्टेज में ही पढ़ाई पढ़नी चाहिए। उसका कारण ये था, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि डिस्ट्रैक्शन नहीं होता है, आपकी एनर्जी फोकस है, और बच्चों को घर से दूर जाना पड़ता था, है ना।
जी। जी।
उनकी जो पढ़ाई होती थी वो गुरुकुल सिस्टम पड़ता था, हाँ, घर पे नहीं होते थे, तो वो बिल्कुल फोकस होते थे, तो उसके लिए उनको तैयार किया जाता था।
सिस्टम में होती थी।
आज जो हमारे सामने जो बहुत सारी बीमारी है जिसको हम कहते हैं अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर, एकाग्रता ही नहीं पड़ी है, क्योंकि इतने डिस्ट्रैक्शन है, मोबाइल, इंटरनेट है और क्या-क्या साधन आए हैं डिजिटल, तो उसके वजह से एकाग्रता जा रही है।
जी। हम्म। सब कुछ। हम्म।
तो सरस्वती को हमको अच्छी तरह से समझना पड़ेगा।
यानी हमारे पूरे मनुष्य जीवन का वो बाल्यकाल जो है वो बेस है, और वो बेस ही हिल रहा है।
यस। यस, बिल्कुल ठीक कहा आपने। इसीलिए मुझे कभी-कभी ऐसे लगता है कि हमारे जितने भी ये त्योहार है, Vasant Panchami, इसके साथ और एक बात जो दिखाई गई है कि इस दिन पंजाब की तरफ वगैरह सरसों के फूल खिलते हैं बहुत, सरसों, और वो सब पीले कलर के होते हैं।
हम्म। हाँ, मैं वही एक्चुअली आपको पूछने जा रही थी कि पीले कलर का क्या सिग्निफिकेंस है? Vasant Panchami के समय सब पीला पहनना है, सब है ना, ड्रेसेस लोग कलर ऐसे येलो कलर के पहनते, तो उसका क्या सिग्निफिकेंस है?
पीला रंग आप देखो, एक तो नेचर में अलग-अलग फूल खिलते हैं, ठीक है ना, तो सरसों के फूल पीले कलर के होते हैं, नंबर वन।
हम्म।
नंबर टू, इस समय पंजाब की तरफ और नॉर्थ में भाई हो या बहन सभी पीला ड्रेस पहनते हैं और इवन जो खाने के पदार्थ मिठाई बनती है वो भी पीले चावल, उसमें केसर डालते हैं।
अच्छा।
तो पीला कलर का अगर कलर थेरेपी के हिसाब से देखा जाओ तो पीला जो रंग है, आपने देखा होगा भारत में आ, कृष्ण को पीताम्बर करके नाम है, पीताम्बर।
हम्म, जी।
तो पीला रंग ये समृद्धि का प्रतीक है, समृद्धि, सफलता है ना, खुशी।
अच्छा। हम्म।
तो पीले के साथ ये सब जाता है, प्रॉस्पेरिटी,
यानी हर जगह, हर जगह खुशहाली का माहौल दिखाई देता है।
खुशहाली का माहौल होता है। तो येलो कलर जो है ना, इट एड्स टू दैट, खुशी को बढ़ाता है, आपकी समृद्धि को बढ़ाता है, आपकी सफलता को बढ़ाता है। तो येलो कलर का भी इफेक्ट है। और मुझे यहाँ पे ये दिखाई देता है, जो मैंने पहले भी कहा कि जहाँ पर ज्ञान धन है वहाँ समृद्धि अपने आप आ जाती है। ज्ञानी आत्मा हमेशा भरपूर रहता है, है ना।
जी।
तो जहाँ सरस्वती है वहां लक्ष्मी अपने आप आ जाती है, दोनों साथ में रहते,
जी। तो बेसिकली हमको लक्ष्मी के पीछे अलग से दौड़ने की जरूरत नहीं है।
दौड़ने की जरूरत नहीं है। जो सरस्वती को यथार्थ रूप में समझ लेता है, सरस्वती के साथ पवित्रता है, तो ज्ञान पवित्रता है, वहां पे सुख माना पीला कलर। तो यहाँ पे Vasant Panchami को अगर आप देखो तो मुझे पूरे आत्मा के साथ तो क्वालिटी की दिखाई देती है, खुशियाँ।
बहुत सुंदर।
तो जैसे ज्ञान है वहाँ पवित्रता है, जहाँ पवित्रता है वहाँ पीला कलर है, माना सुख और शांति है।
जी। जी।
जहाँ ज्ञान पवित्रता सुख शांति है वहाँ प्रेम और आनंद ऑटोमेटिकली आएगा।
हम्म।
इसलिए लोग डांस करते हैं, वसंत में डांस जो होता है एंजॉय करते हैं, क्योंकि सुख शांति है, इसलिए प्रेम है आपस में और आनंद में रहते हैं, और वो शक्ति स्वरूप ऑटोमेटिकली बन जाते हैं।
हम्म। मुझे ही अभी आनंद की फीलिंग आने लगी है। आप जैसे जैसे वसंत ऋतु का बता रहे हैं और आज Vasant Panchami के हिसाब से मेरे अंदर भी वो एनर्जी जनरेट हो रही है।
<laughs> हाँ।
I could feel it.
नहीं, आप ऐसा महसूस कर सकते, केवल हम वर्णन करते हैं वसंत का, आप विजुअलाइज करो, वसंत ऋतु है, चारों तरफ बहुत अच्छे पेड़ है, हरे भरे पेड़ है जिनके ऊपर फूल लगे हुए हैं और पंछी पंछी गाना गा रहे हैं।
नहीं, मैंने सर पहले ही बताया कि मैं वैसे ही बहुत ज़्यादा ऋतुओं को एंजॉय करती हूँ। जैसे ही ऋतु चेंज होता है ना, तो वो जो चेंज देखने का कुछ पता नहीं ऑब्जर्व कितने लोग करते हैं, पर मैं बहुत ही माइन्यूटली ऑब्जर्व करती हूँ। और हर पहली बारिश में नहाना, हर पहली बारिश में एंजॉय करना, मतलब बहुत एक नेचर के साथ जब कनेक्ट हो जाते हैं तो नेचर में आए हुए हर छोटे बदलाव से हमारे अंदर एनर्जी का बहुत अच्छा संचार होता है।
अच्छा।
ये मैंने बहुत बार एक्सपीरियंस किया है, तो बहुत अच्छे से रिलेट कर पाती हूँ। और आप जैसे बता रहे हैं ना कि मैं I could visualise it बहुत ब्यूटीफुली कि कितना सुंदर मौसम खिला हुआ है बाहर।
बेसिकली अगर आप इसके और गहराई में जाए, हमारे जितने भी त्योहार हम देख रहे हैं उसमें आध्यात्मिक मैसेज खचाखच भरा हुआ रहता है, सिर्फ हमको उसको ओपन करना आना चाहिए।
जी।
अगर आप गहराई से देखो कि वसंत ऋतु को मूड बहुत अच्छा रहता है सभी लोगों का, और आजकल सबसे बड़ी बीमारी ये मूड ऑफ रहता है <laughs> लोगों का, खुशी नहीं है जीवन में।
हम्म। <laughs>
तो इसका कारण ये है कि खुशी क्यों नहीं है, क्योंकि हमने कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन में भी देखा, जब राइट और रॉन्ग थिंकिंग हम देख रहे थे, लोग ब्लैक एंड वाइट सोचने लगे, या तो करेंगे तो पूरा करेंगे या बिल्कुल नहीं करेंगे।
हम्म। बिल्कुल नहीं करें।
कभी देखो तो सब बहुत खुश है, कभी देखो तो बहुत दुखी है, जिसको हम बाइपोलर डिसऑर्डर भी कहते हैं। तो ये जो फ्लक्चुएशन इन मूड है ना, इसका कारण है कि अंदर का जो आत्मा है वो खाली है, वो भरपूर नहीं है। और Vasant Panchami में हम सरस्वती की पूजा करते हैं, तो अगर आप कलर को अच्छी तरह से जानते हो तो हमको एक सिखाया गया है कि एक बेसिक कलर होता है वाइट कलर। वाइट कलर को अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली जो भी आप समझो, कई लोग निगेटिव इमोशंस के साथ जोड़ते हैं।
जी।
वाइट कपड़े वो एक्चुअली सादगी और पवित्रता का प्रतीक, पर मरने के बाद उसको इस्तेमाल करते हैं,
हम्म, इसलिए कई अ, लोग उसको अशुभ मानते हैं।
अशुभ मानते हैं। एक्चुअली वो अशुभ नहीं है। अगर साइंस के हिसाब से देखो तो प्रिज्म में व्हाइट लाइट में सातों के सातों रंग छिपे हुए हैं, तो व्हाइट है वहां सातों के सातों रंग है, आप इसको समझो।
जी।
तो सरस्वती हमारे लिए एक बहुत बड़ा मैसेज लेके आई है कि सफेद रंग ये स्वच्छता और पवित्रता का, जहां पर पवित्रता है सब रत्नन की खान बताया है। इवन कबीर दास ने अपने दोहों में भी कहा है, शीलवान जो मनुष्य है वो सब रत्नन की खान है, उसको कभी किसी चीज की कमी नहीं पड़ेगी, है ना।
हम्म, जी। जी।
तो सफेद रंग में सातों के सातों रंग समाये हुए हैं।
बिल्कुल सही।
ऑफ कोर्स येलो रंग समृद्धि का प्रतीक है, तो हम इसको Vasant Panchami को बहुत ही अच्छी तरह से मनाएं। लेकिन ये सब जो हम खाना या कपड़े पहनना या बच्चों को लिखना सिखाना ये सब करते हैं, लेकिन इस रंग की गहराई में जाए, पवित्रता की गहराई में जाए, ज्ञान को अच्छी तरह से समझे।
हम्म।
और जब हम ये समझ जाते हैं तो वास्तविकता में meditation में क्या होता है कि जब हम meditation करते हैं और अपने को आत्मा समझते हैं, तो मुझे यहाँ पर परमात्मा के महावाक्य याद आ रहे हैं कि बाबा ने कहा था कि जो आत्मा परमात्मा से बहुत अच्छी तरह से जुड़ी रहती है, जिसका योग अच्छा रहता है, परमात्मा से सर्व शक्तियां लेते हैं, तो जिनके भी संपर्क में वो आती है तो सामने वालों को ऐसी भासना आएगी कि इस आत्मा में सभी रंग है, ये आत्मा में सभी शक्तियां हैं।
जी।
खास करके परमात्मा के महावाक्य जो थे वो अष्टरत्न के बारे में थे। अष्टरत्न माना आठ आत्माएं जो पूरे विश्व में विश्व महाराजन के रूप में प्रसिद्ध होंगी, और उनकी विशेषता ये रहती है कि उनके अंदर आठों की आठ शक्तियां जो ब्रह्मा कुमारी सेवन डेज कोर्स में सिखाई जाते हैं, जिसमें कि परखना, निर्णय करना, फिर सहयोग करना, सामना, समाना, समेटना, ये सब जो शक्तियां हैं वो आपको महसूस आएगी कि ये आत्मा कितनी पावरफुल है, ये जब चाहे तब परखना, निर्णय करना, इसका सहयोग करना, ये सामना कितना अच्छी तरह से, ये समा कितना अच्छी रही है, समेट कितनी अच्छी रही है, विस्तार को संकीर्ण कितना अच्छी कर रही है, ये भासना आएगी।
जी।
तो Vasant Panchami के दिन हम स्वयं को इस ईश्वरीय ज्ञान से भरपूर करें, सच्चा ज्ञान प्राप्त करें और सच्चे ज्ञान के ऊपर मनन चिंतन करें, ताकि सचमुच में हमारे द्वारा जो वसंत का त्योहार है, जो बहारों का त्योहार है, जिसमें हमने देखा कि इस चारों तरफ रंग बिरंगे फूल खिले हुए हैं, ये फूल किस चीज के हैं?
हम्म। हम्म।
तो ये भी हमारे अंदर जो दिव्य गुण हम धारण करते हैं। जैसे कोई व्यक्ति बहुत हमको अच्छा मिलता है ना, कहते हैं इसको मिलके मेरे को बहुत अच्छा लगा, इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। खुशबू माना सेंट नहीं जो हम मारते, लेकिन दिव्य गुणों की खुशबू। तो Vasant Panchami को अगर यथार्थ रूप में मनाना है तो मुझे ऐसे लगता है कि ये चलो ट्रेडिशन से जो हम करते हैं वो जरूर करें, लेकिन साथ ही में सरस्वती को सामने रख के सरस्वती ने जैसे परमात्मा शिव और ब्रह्मा बाबा से दिव्य गुणों की धारणा की और अपनी बुद्धि को हंस बनाया और आठों ही के आठों ही शक्तियों को जब भी कोई संपर्क संपर्क में आता था तो को मम्मा जगदम्बा सरस्वती की वो आठों ही शक्तियां उनको महसूस आती थी। तो हमारे द्वारा भी ये सभी रंग लोगों को महसूस हो और जैसे ज्ञान स्वरूप आत्मा जो होती है, जो हमेशा खुशी में खग्गियां मारती है, है ना, अंदर से खुशी, अंदर की खुशी होती है, ऐसे हमारे संपर्क में आने वाला हर आत्मा वसंत ऋतु की तरह बहरने लगे, उनके द्वारा भी वो खुशी आए, तभी हम समझे कि आप सही रूप में Vasant Panchami मना रहे हैं।
हम्म। जी। जी। बहुत ही सुंदर, आपने Vasant Panchami से हमारे अंदर फिर से एक बहुत सुंदर ऊर्जा का संचार किया। आज की पूरी आपकी मार्गदर्शन के लिए Vasant Panchami के बारे में जो जो आपने सिग्निफिकेंस बताए उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
ओम शांति।
हम शांति। Vasant Panchami की आपको ढेर सारी पुनः बधाइयाँ हों और उम्मीद है कि जो जो डॉक्टर सचिन ने हमें Vasant Panchami के बारे में बताया कि सरस्वती का जो पूजन है पवित्रता का प्रतीक है, जितनी बुद्धि पवित्र होगी ज्ञान की धारणा होगी, जहाँ ज्ञान है वहाँ पे लक्ष्मी जी आती ही हैं, शक्ति मिलती है। ये तीनों का जो कॉम्बिनेशन बताया वो इतना सुंदर था। और सरस्वती ने जी भी ज्ञान कहाँ से लिया, तो शिव परमात्मा से और ब्रह्मा द्वारा वो ज्ञान लेकर वो ज्ञान वीणा बजाती है, इसीलिए उनके रथ भी ऐसे बताए हुए हैं, मोर का प्रतीक बताया, बहुत सारी बातें बताई। ये सिग्निफिकेंस को समझते हुए जब हम कोई भी फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं तो वो एक अलग खुशी हमें देता है। आप ज़रूर कीजिए। हम पुनः मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते।